Hello friends, मैं हूँ आपका FactBhai. और ये देखो कैसे इस क्रिकेट ने इस कैटरपिलर पर हमला कर दिया और क्रिकेट के कांटे भरे हाथों और तेज तर्रार जबड़े से बचने की कैटरपिलर की सारी ही कोशिशें नाकाम हो जा रही हैं। और अंत में ये लो, कैटरपिलर को बीच से खाकर फाड़ने के साथ ही उसकी बॉडी के सारे फ्लूइड को बाहर बहाकर क्रिकेट ने कैटरपिलर का काम ही तमाम कर दिया। क्या दिल दहला देने वाली फाइट थी ना? आपके भी रोंगटे खड़े हुए या नहीं? अगर नहीं तो अब ये देखो, ब्लैक विडो Spider और scorpion के बीच जंग छिड़ चुकी है। क्या लगता है, क्या मकड़ी scorpion को अपने जाल में फंसाएगी या scorpion मकड़ी को अपने जहर से खत्म कर देगा? पर ये क्या, पॉइजन स्टिंग होने के बावजूद जोरदार धक्कम धक्की के बाद इस मकड़ी ने तो बिच्छू को अपने जाल में बुरी तरह फंसा लिया और अपनी इसी टेक्निक से उसे हराकर इस लड़ाई को जीत लिया है, जिससे ये तो साफ है कि लड़ाई साइज से नहीं बल्कि दिमाग और टेक्निक से जीती जाती है। और अब जरा इन्हें देखो, जानना चाहते हो कि इन दो खतरनाक insect की जंग में कौन जीतेगा और कौन हारेगा? तो कहीं जाइएगा मत, आज मैं आपको ऐसे ही खतरनाक और रोंगटे खड़े कर देने वाली insects के जंगे मैदान के महासंग्राम दिखाने वाला हूं। In our today's video title top 5 insect fights caught on camera. Number 1, round 1, Macleus spectre versus mantis. तो स्टार्ट करते हैं द वेरी फर्स्ट फाइट, जहाँ हमारे एक साइड पे बिच्छू के सस्ते बट डरावने डुप्लीकेट मैकलेस स्पेक्टर अपने तेज तर्रार नुकीले स्पाइक्स वाले हाथों के साथ तैयार खड़े हैं और इनके दूसरी तरफ हैं सांपों तक को भय से भयभीत करने वाले मैंटिस। तो आइए देखते हैं कौन किसको चटाएगा मिट्टी की धूल जब भिड़ेंगे आपस में ये दोनों कीड़े नामाकूल। मुकाबला शुरू हो चुका है और मैकलेस ने घात लगा दी है, लेकिन ये क्या, मैंटिस ने तो एक ही झटके में अपने से बड़े और डरावने मैकलेस को अपने हाथों के नुकीले पंजों में फंसा लिया है और इससे पहले कि मैकलेस खुद को बचाए, मैंटिस ने उसे जिंदा खाना शुरू कर दिया। अब मैकलेस के जीतने और बचने दोनों के ही चांसेस जीरो हो गए हैं, क्योंकि जैसे ही मैकलेस के शरीर को खाकर मैंटिस उसके अंदर के माल को बाहर निकालेगा, मैकलेस का काम तमाम हो जाएगा और गेम ओवर। लेकिन क्या आप भी सोच रहे हो कि आखिर मैंटिस ने अपने से दो गुना बड़े मैकलेस को कैसे हराया? इस सवाल का जवाब मैं आपको इन insects के कुछ कूल fighting फीचर्स बताकर देता हूं। सबसे पहले तो मैकलेस के पास है कैमोफ्लेज टेक्निक, यानी जिससे वो बिल्कुल किसी लकड़ी या सूखे पत्ते जैसा दिखता है। अब जैसे इन मैकलेस के हाथों में जो नुकीले कांटे होते हैं वो इसे अपने शिकार में घुसेड़ के अपने शिकार को फाड़ देता है। तो बिल्कुल ऐसे ही मैंटिस के पास स्पाइकी आर्म्स होते हैं, जिससे अगर वो एक बार किसी को पकड़ ले तो उसके स्पाइक्स शिकार के शरीर में घुसकर मैंटिस अपनी ग्रिप को इतना स्ट्रॉन्ग कर देता है कि शिकार छोटा हो या बड़ा, वो खुद को मैंटिस के चंगुल से नहीं छुड़ा पाता, जैसे मैकलिस नहीं छुड़ा पाया था। इसके साथ ही मैंटिस के पास कैमोफ्लेज यानी अपने पत्ते जैसे रंग से आसानी से छुप पाने का भी टैलेंट होता है, जिससे वो शिकार तक पहुंचकर शिकार को पता चले बिना ही शिकार कर लेता है। और last but not the least इसके पास होती है स्पीड। बिल्कुल किसी तीर की तेज़ी से मैंटिस अपने शिकार पर वार करके उसे अपने तेज दांतों से ज़िंदा खाने लगता है। उसी टेक्निक से जिससे मैंटिस ने मैकलिस को खाया था। और मैंटिस की इसी टेक्निक और स्पीड ने उसे मैकलिस जैसे बड़े दुश्मन को मौत के घाट उतारने में मदद की, जिससे मैंटिस ने मैकलिस को पकड़कर उसे अपना शिकार बना लिया।
अब फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपके पास सेविंग्स जरूर होंगे और अगर आप एक स्मार्ट फाइनेंशियल इन्वेस्टर हो तो आपको सेविंग्स पर हाईएस्ट रिटर्न भी चाहिए होगा और इसलिए यहाँ पर आपको cryptocurrency में इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि cryptocurrency इंडिया में बिल्कुल लीगल है और अभी इंडिया में काफी सारे लोगों ने इसका पोटेंशियल जाना है और 50 मिलियन से भी ज्यादा लोग इससे जुड़े हैं। और cryptocurrencies परचेस करने के लिए आपको एक सेफ cryptocurrency एक्सचेंज ऐप की जरूरत पड़ने वाली है जो बिल्कुल ही आपकी आँखों के सामने है। CoinDCX Go. CoinDCX Go easy और सिक्योर ऐप है जिसमें कोई ट्रांजैक्शन चार्ज नहीं है। इसमें फंड सेफ्टी बिटगो ने दी है और ये आईएसओ सर्टिफाइड भी है और इसमें आपको 24/7 कस्टमर सर्विस मिलती है। और अगर आपको cryptocurrency के बारे में और कुछ भी जानना है तो आप DCX लर्न भी यूज कर सकते हो। CoinDCX Go में आप मिनिमम हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट कर सकते हो। डिपॉजिट करने के लिए ऐड मनी के ऑप्शन पर क्लिक करो, अपना अमाउंट चूज करो, पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करो और ट्रांजैक्शन करो। वो बिल्कुल ही सिंपल और सिक्योर होगा। आप इवन दस रुपए के बिटकॉइंस खरीद सकते हो यहाँ पर। तो डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक क्लिक करो और डाउनलोड करो इंडिया का safest crypto currency exchange app.
Round two, raspy cricket versus tiger beetle. तो इस बार की फाइट थोड़ी अलग है, क्योंकि इस फाइट के दोनों कंटेस्टेंट्स में से एक prey तो ऐसा है जो अपने शिकार पर उल्टी करके उसे खाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि वो कौन है और ऐसा किस लिए करता है? जानना है वो कौन है? तो शुरू करते हैं इस राउंड को, जहाँ लेफ्ट कॉर्नर में है मिस्टर रेस्पी क्रिकेट, जिसके पास है ब्राउन कलर की 65 टू 80 मिलीमीटर की छोटी सी सॉफ्ट बॉडी और इसके पास हैं दो पतले पतले एंटीना या रडार, जो इसे शिकार और दुश्मन दोनों की भनक देते हैं। और वहीं हमारे दूसरी साइड पे हैं मिस्टर टाइगर beetle, जो दुनिया का सबसे तेज भागने वाला insect है, जहाँ इनकी स्पीड 9 किलोमीटर प्रति घंटा तक जा सकती है, जो इतनी ज्यादा तेज है कि वैज्ञानिकों का मानना है कि अगर beetle 6 फुट का होता तो उसकी स्पीड 720 किलोमीटर प्रति घंटा होती, मतलब स्पीड ऑफ साउंड जितनी। तो आइए देखते हैं क्या वाकई में टाइगर beetle टाइगर की दहाड़ जैसे खतरनाक होगा या सिर्फ नाम बड़े दर्शन छोटे जैसे फुसकी निकलेगा, और रेस्पी क्रिकेट आखिर अपने साइज में आधे ओपोनेंट का क्या हाल करेगा। और शुरू हो गई है फाइट, दोनों में मस्त जबरदस्त हाथापाई, जहाँ दोनों एक दूसरे को दबोचने के लिए तैयार। बड़ी जोर की झपटा झपटी चालू हो गई है। कभी beetle हावी पड़ रहा है तो कभी क्रिकेट, और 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 ये क्या, टाइगर beetle ने तो क्रिकेट को फाड़ कर सब बाहर निकाल दिया। और अब हमला सीधे गर्दन पर और क्रिकेट का विकेट गिर गया। वेल, ये तो होना ही था। हालाँकि रास्पी क्रिकेट टाइगर beetle से साइज में बड़ा था, पर इस क्रिकेट के पास पतली मुलायम स्किन के साथ सिर्फ कैमोफ्लेज फीचर्स होते हैं। साथ ही इसके दो रडार जैसे एंटीना और स्पीड भी इसके डिफेंस और अटैकिंग में भी मदद कर सकते हैं। लेकिन टाइगर beetle के पास अटैकिंग और डिफेंस यानी अपने शिकार पर हमला करने के लिए कैंची जैसी तेज धार वाला जबड़ा और डिफेंस के लिए एक्सोस्केलेटन वाला कठोर कवच होता है। और तो और टाइगर beetle अपने शिकार को मारकर सफा चट करने के लिए अपनी टॉक्सिक उल्टी का इस्तेमाल करते हैं, जो शिकार को गला देता है और वो इजी टू डाइजेस्ट बन जाता है। बस इन्हीं सब टेक्निक, चाल तरीके और स्पीड की मदद से ये राउंड beetle ने बड़े ही आराम से क्रिकेट को मार के जीत लिया। Round three, mantis versus huntsman spider. Mantis कितना तेज और खतरनाक है ये तो हम देख ही चुके हैं, लेकिन क्या मैंटिस इस बार भी अपने अपोनेंट को हरा पाएगा? चलिए देखते हैं जब मैंटिस की लड़ाई हंट्समैन Spider से होती है तो क्या होगा। और ये देखिए, यहाँ मैंटिस ने अपने नुकीले हाथों का इस्तेमाल करते हुए घात लगा दिया है, मगर मकड़ी ने जवाबी हमला नहीं किया। तो क्या अब मैंटिस इस मकड़ी का भी वही हाल करेगा जो लास्ट फाइट में मैकलिस का हुआ था? वेट, ये क्या, शिकारी शिकार हो गया। इस हंट्समैन Spider ने तो एक ही बार में मैंटिस को धूल चटा दी, लेकिन हंट्समैन Spider के इस किलर मूव और स्ट्रेंथ को जानने के लिए हमें इनके बारे में जानना होगा। अब मैंटिस के सारे खतरनाक फीचर्स और उसकी शिकारी टेक्निक्स तो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, तो अब उसके अपोनेंट की बात करते हैं। हंट्समैन Spider जो है वो बाय नेचर काफी काम और क्वाइट सा Spider है, लेकिन जब इसका आता माजी सटकली हो जाता है
何？お前はもう死んでいる。
तो ये अपने सामने वाले का कुछ वीडियो में दिखाया ना वैसा हाल करता है। इसके पास लिटरली आठ आंखें हैं, जिससे वो आगे पीछे ऊपर नीचे चारों तरफ नजर रखता है। और इसके अटैकिंग और बॉडी का सबसे बेस्ट फीचर है इसकी धारियों वाले पैर, जो जैसे ही कोई शिकार हाथ लगता है उसे पकड़ के सीधा मकड़ी के फैंग्स तक लेके जाते हैं, ताकि वो शिकार के बॉडी में वेनम इंजेक्ट कर सके और सामने वाला ढेर हो जाए। पर यह फीचर हमारे मैंटिस के पास नहीं है, वो पॉइजनस नहीं होते, उनके पास सिर्फ स्पीड ही है, पर यहाँ उसकी वो स्पीड काम नहीं कर पाई। Round four, beetle versus scorpion. तो हमारी अगली लड़ाई के लिए हमारे दोनों ही अपोनेंट मैदान में उतर चुके हैं। एक तरफ है beetle द बाहुबली, जिनके दो लंबे नुकीले मजबूत दांत और इनकी कठोर स्किन बिल्कुल बाहुबली की तरह ही मजबूत है। और हमारे दूसरी साइड पे हैं scorpion किंग बिच्छू, जिनके पास मजबूत और ठोस शरीर के साथ नुकीले धारदार स्ट्रॉन्ग क्लॉज भी हैं और सबसे खतरनाक और मेन वेपन इनका पॉइजन से भरा डंक है। वाह, तो चलिए इस बार देखते हैं किसको कौन पछाड़ता है और कौन जीतता है। और शुरू हो गया घमासान मुकाबला, दोनों ही फाइटर अपने अपोनेंट को धूल चटाने के लिए तैयार। अरे पर लड़ाई के बीच में ये scorpion किंग कहां भाग रहा है? वो beetle ने पकड़ लिया, पर अब क्या होगा? कहीं scorpion beetle को जहरीला डंक ना मार दे। पर ये क्या, beetle ने तो एक ही दांव में scorpion की डंक और scorpion दोनों की छुट्टी कर दी। इसे कहते हैं जीतने की स्ट्रेटजी। लेकिन जैसे मैंने आपको पहले ही राउंड में हमारे कंटेस्टेंट के बारे में बताया था, तो इस राउंड में भी ये जानना जरूरी है कि beetle ने ये क्या किया, ये किया तो कैसे किया। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा था, इन दोनों ही insects की स्किन बहुत ही ठोस और कठोर होती है, जो एक तरह का एक्सोस्केलेटन होता है, जिससे इन दोनों को ही इनके शरीर पर किए घाव का असर नहीं होता। जैसे अगर scorpion ने beetle पर अपने डंक का खतरनाक जहर का हमला किया होता तो भी beetle को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो जहर एक्सोस्केलेटन की वजह से beetle की बॉडी में घुस ही नहीं पाता। साथ ही अगर बात करें scorpion के क्लॉज यानी पंजे की तो वो शिकार को पकड़ने और हराने में बहुत मददगार तो होते हैं। पर इस लड़ाई में beetle के मज़बूत और खतरनाक मैंडिबल्स यानी जबड़े के आगे वो कुछ नहीं थे, जो मज़बूत से मज़बूत लकड़ी तक को खोद कर पेड़ के नेक्टर को पीते हैं। और beetle की जीत की एक वजह यह भी है कि scorpion ने अपने डंक को beetle के जबड़े में फंसने दिया, जिसका फ़ायदा उठाकर beetle ने बड़ी आसानी और बुद्धिमानी से scorpion को पछाड़ दिया। वेल, इस राउंड में तो जीत क्लियरली beetle और उसकी बुद्धि वाली टेक्निक की है। Round five black ant versus termite. तो हमारे आखिरी राउंड फाइव के महान कंटेस्टेंट्स रिंग में आ चुके हैं और जंग भी छिड़ चुकी है। एक तरफ़ घर घर में पाई जाने वाली ब्लैक एंट है और दूसरी तरफ़ घर घर में पाए जाने वाला termite. लेकिन इन दोनों ही insect की टक्कर बराबर की लग रही है। कभी termite चींटी पर हावी हो रहा है तो कभी चींटी termite पर। मगर ये क्या, termite ने तो चींटी के पेट को उसके शरीर से अलग कर दिया। लेकिन अब भी चींटी इस जंग में डटी हुई है और कुछ देर की जंग के बाद आखिर चींटी ने termite को मुँह के बल गिराकर धूल चटा दी है और इस लड़ाई को जीत लिया है। हालाँकि दोनों ही दुश्मन टक्कर के थे और दोनों के पास मज़बूत और तेज जबड़े थे। तो चींटी ने ये जंग कैसे जीत ली? तो शुरू करते हैं termite से। इसके बड़े बड़े से जौ और जबड़े को तो आप देख ही चुके हो, और ये भी कि कैसे इसने अपने धारदार जबड़े से चींटी के पेट को उसके शरीर से अलग कर दिया। लेकिन असल बात तो ये है कि termite डेट्रिटिवोर्स यानी लकड़ी या सूखे पत्ते खाने वाले होते हैं, वो मांस नहीं खाते। पर अगर कोई इन पर हमला कर दे तो ये डिफेंस में अपने इसी मज़बूत और तेज जबड़े का इस्तेमाल करके खुद को बचाते हैं। जैसे वीडियो में termite ने एंट से बचने के लिए उसके शरीर के दो टुकड़े किए, लेकिन वहीं एंट ओमनीवोरस यानी पेड़ पौधों से लेकर मांस तक सब कुछ खाती हैं और इसके पहने जबड़े किसी चाकू से कम नहीं होते। साथ ही रिसर्चर्स से हमें यह भी पता चला है कि ants बिना अपने पेट और खाने के दो हफ़्ते तक जी सकती हैं और बिना पानी के पाँच दिन। बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने वीडियो में देखा कि चींटी अपने पेट के बिना भी बखूबी बिना रुके लड़ाई करती रही और termite को हरा दिया। क्या बोलते हो भाइयों, कैसा लगा आपको ये हमारा insect का डब्ल्यू डब्ल्यू ई राउंड वाला वीडियो? अगर मज़ा आया हो तो लाइक करना तो बनता ही है बॉस। और आपको कौन से insects का फाइट देखने में मज़ा आया ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करो एंड आप हमारा एक भी वीडियो मिस ना कर पाओ, इसके लिए बेल आइकन दबाना नहीं भूलना। चलो फिर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep your distance, wear a mask. जय हिंद।